नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है, स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Sixth Schedule के बारे में, क्योंकि Ladakh काफ़ी लंबे समय से डिमांड कर रहा है। जब से आपने देखा 370 जो है जम्मू कश्मीर से हटाया गया, तब से Ladakh ने की एक डिमांड रही है कंसिस्टेंटली कि हमें एक तो आप पूर्ण स्टेटहुड, फुल स्टेटहुड दीजिए, साथ ही साथ Sixth Schedule भी हमारे यहाँ पे इंप्लीमेंट कीजिए। तो यहाँ पे देखें जैसे कि यूनियन टेरिटरी स्टेटस तो मिल ही गया था, लेकिन वो कह रहे हैं कि अब हमें जो है Sixth Schedule जो है उसमें आना है। साथ ही साथ आपने देखा प्रीवियस वीक की बात है, वहाँ पे एक बंद भी ऑर्गेनाइज किया गया था स्टेट वाइड या यूटी वाइड बैन एक देखा गया था, और ये कहा गया था कि हमें यहाँ पे ऑटोनोमस काउंसिल्स को स्पेशल पावर्स चाहिए, हमारी ऑटोनोमस काउंसिल्स को स्पेशल पावर्स चाहिए। साथ ही साथ हमें बिल्कुल वही मॉडल पे काम करना है जिस पे Sixth Schedule काम कर रही है। तो जानेंगे इस वीडियो में एग्जैक्टली Sixth Schedule जो है वो कैसे प्रोटेक्शन देता है ट्राइबल्स को, क्यों लाया गया था Sixth Schedule, article 244 कैसे ऑपरेट करता है, और क्या Ladakh इसके लिए फीजिबल है या फिर Ladakh इसके लिए एलिजिबल है या नहीं है। सब कुछ जानेंगे, जुड़े रहिए। आपको क्या करना है, इन वीडियोस के पीडीएफ डाउनलोड करने हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से at the rate Kapil live. आप मुझे एट द रेट कपिल सिक्का ट्विटर हैंडल पे <clears throat> फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम जब बात करते हैं ट्राइबल्स की, हम बात करते हैं एथनिसिटी की, तो हमें ये समझना चाहिए या समझना होगा कि हमने ट्राइबल्स के बारे में क्या सोचा था जब हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को इम्प्लीमेंट किया, तो हमने कैसे ट्राइबल प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने की कोशिश की। तो हमारे पास उस समय दो चैलेंजेस थे, या तो हम इंटीग्रेशन कर दें या हम एसिमिलेशन कर दें, या फिर हम ट्राइबल्स को टोटली सेग्रीगेट रखें। सेग्रीगेशन करना नॉर्थ ईस्टर्न ट्राइबल्स का एकदम हमारे लिए पॉसिबल नहीं था, क्योंकि वही एक रूट था हमें जो ईस्ट का एक्सेस दे रहा था, प्लस काफ़ी ज़्यादा टर्मोइल था उस एरिया में, काफ़ी ज़्यादा क्राइसिस थी। तो भारत सरकार का वहाँ प्रेजेंस होना या भारत सरकार की के साथ काम करना इन ट्राइबल्स का या इंटीग्रेशन रहना काफ़ी नेसेसरी था। दूसरी बात आती है एसिमिलेशन की। एसिमिलेशन के हम बहुत ज़्यादा फेवर में नहीं थे। एसिमिलेशन होने की वजह से ट्राइबल्स की जो अपनी अपने कल्चर्स हैं, अपने कस्टम्स हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं और वो हम लोगों की तरह फिर मेनलैंड की तरह ही हो जाते। तो यहाँ पे ट्राइबल का एसिमिलेशन भी कम्प्लीटली पॉसिबल नहीं था। हमें क्या करना था, हमें बस एक इंटीग्रेशन वाली पॉलिसी को हमें लगा बेस्ट है, और इसी के इसी के चलते हमने एक Sixth Schedule को क्रिएट किया। Sixth Schedule में यही कहा गया कि ट्राइबल्स जो हैं वो अपने कस्टम्स को एंजॉय करते रहेंगे, ट्राइबल्स जो अपने लोकल गवर्नमेंट्स को एंजॉय करते रहेंगे, अपने लॉज को, कस्टमरी लॉज को एंजॉय करते रहेंगे, लेकिन वो भारत का ही एक पार्ट रहेंगे। तो ये इंटीग्रेशन की पॉलिसी एकदम सटीक थी और इसी के चलते एक Sixth Schedule को डिजाइन किया गया। article 244 के थ्रू उसको पावर्स मिली और उसको कॉन्स्टिट्यूशन में इंट्रोड्यूस किया गया। यहाँ पे ये देखा गया नॉर्थ ईस्टर्न के, नॉर्थ ईस्ट के वो एरियाज जहाँ पे ट्राइबल पॉपुलेशन 95% 90% से ज़्यादा या फिर प्रीडोमिनेंटली ट्राइबल पॉपुलेशन है, वहाँ पे ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स बनाए जाएँ। वो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स जो हैं वो आपके लेजिस्लेटिव, जुडिशियल, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी को जो है वो फंक्शन करें, या फिर सारी ऑटोनॉमी मिले, एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस मिले लोकल ट्राइब्स के पास, लेजिस्लेटिव फंक्शंस मिले, और कई कई जगह पर तो जुडिशियल फंक्शंस, मतलब मिनी कोर्ट्स की भी पावर उनको मिले, civil courts type power, criminal minor trivial issues को ट्रायल करने की पावर्स उनको दी जाए। ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स में तीस मेंबर्स रखे जाएं, इलेक्शन से आए वो पाँच साल के लिए, और वो लॉज बनाएं किन एरियाज पे land, forest, water, agriculture, village council, health, sanitation, ठीक है, और साथ ही साथ कस्टमरी लॉज, चाहे वो इनहेरिटेंस के लॉज हो, मैरिज के लॉज हो, डिवोर्स के लॉज हो, सोशल कस्टम्स के लॉज हो, माइनिंग के हो। तो देखा जाए कि एक लोकल लेवल पर ट्राइबल्स की जो ऑटोनॉमी है वो बनी रहेगी और ग्रेटर लेवल पर वो हमेशा भारत का पार्ट रहेंगे। तो यही हमने इंटीग्रेशन के फॉर्मूले को आगे बढ़ाया और Sixth Schedule के थ्रू हमने इसको इंप्लीमेंट करने की कोशिश की। इसके साथ एक आपने देखा होगा बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल जो थी, बी टी सी जो है, उसको भी एक स्टेटस दिया गया आसाम के एरिया में, और वहाँ पे भी सिमिलरली Sixth Schedule वाली पावर जो है वो प्रोवाइड की गई। अगर हम अभी बात करें कि Sixth Schedule कहाँ कहाँ पे अप्लाई होता है, तो आप देख रहे हैं मेघालय में, मेघालय में तो ऑलमोस्ट पूरी जगह पे अप्लाई होता है, एक छोटा सा एरिया शिलोंग में उसको छोड़ दिया जाए तो बाकी पूरे मेघालय में Sixth Schedule है। फिर मिजोरम के चकमा ऑटोनोमस और लाई ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट्स में, मारा ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट्स में, त्रिपुरा के जो त्रिपुरा ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है या ट्राइबल एरियाज हैं, आसाम के कुछ एक तीन जो ईस्टर्न असम है, चाहे वो दीमा हसाओ का रीजन हो, कार्बी आंगलोंग का रीजन हो जो नागालैंड बॉर्डर से लगता है, और साथ ही साथ जो नॉर्दर्न असम का पार्ट है बोडोलैंड, जहाँ पे बोडो पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है या प्रीडोमिनेंट बोडो की जो पॉपुलेशन है, वहाँ पे ये Sixth Schedule की पावर्स जो हैं या फिर जो मेन लॉज हैं ये अप्लाई होते हैं। अच्छा, अब बात आ जाती है कि Ladakh को इससे क्या बेनिफिट मिलेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो नॉर्थ ईस्ट के ट्राइबल्स हैं उनको ही Sixth Schedule आने से एक ऑटोनॉमी मिली, ठीक है। अगर हम बात करें Sixth Schedule में पार्लियामेंट के लॉज की, तो वो ऑटोमेटिकली इंप्लीमेंट नहीं होते, गवर्नर के पास पावर्स होती हैं, ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल से पूछा जाता है कि पार्लियामेंट का ये लॉ यहाँ अप्लाई होना है नहीं होना है, वो लोग मना कर सकते हैं, वो लोग कह सकते हैं कि नहीं हमें पार्लियामेंट का ये लॉ नहीं चाहिए। वो चाहें तो उनकी पंचायत के जो लॉज हैं, जो नियम हैं वो अपने हैं, जैसे कि हमारे सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट की जो पंचायत्स हैं वो डायरेक्टली वहाँ बिल्कुल अप्लाई होता है, लेकिन उन्होंने उसको अपने अकॉर्डिंग मॉडिफाई किया हुआ है, अपने अकॉर्डिंग वो पंचायती राज के सिस्टम को चलाते हैं। हमारे हिंदू मैरिज एक्ट, हमारे बाकी जो कोड्स हैं, बिल्स हैं, जो इनहेरिटेंस की बात करते हैं, जो शादी की बात करते हैं, जो डिवोर्स की बात करते हैं, वो भी वहाँ अप्लाई नहीं होते हैं। तो इसकी वजह से ट्राइबल्स भी काफ़ी लंबे समय तक हैप्पी रहे। देखिए कहीं ना कहीं ट्राइबल्स को लगा ही लग कि हमारी ऑटोनॉमी भी हमारे पास है और हम एक ग्रेटर मेनलैंड का पार्ट भी हैं। तो यही आप चाहता है Ladakh भी। देखिए Ladakh की अगर हम बात करें तो Ladakh में अभी दो हिल काउंसिल्स हैं, लेह और कारगिल में, लेकिन ये Sixth Schedule के अंडर नहीं है, ये विदाउट Sixth Schedule वाली काउंसिल्स हैं। यहाँ पे जो पावर्स हैं ना वो बहुत लिमिटेड हैं, वही फिफ्थ शेड्यूल वाला हाल है कि टैक्सेस कुछ एक कलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप Sixth Schedule में देखें तो टैक्सेशन की पावर्स भी हैं, वहाँ की जो पंचायत हैं वो मनी रेज कर सकती हैं, वहाँ की पंचायत फाइन्स लगा सकती हैं, टैक्सेशन लिवाई कर सकती हैं। यहाँ पे काफ़ी कम जो है टैक्सेशन की पावर्स हैं और साथ ही साथ लैंड जो है वो बस उसके अलॉटमेंट में या फिर पार्किंग फी ली जा सकती है। अगर हम Sixth Schedule की बात करें नॉर्थ ईस्ट की, तो वहाँ पे लैंड परचेज नहीं की जा सकती। लैंड तो देखिए वैसे आप Ladakh और लेह एरिया में भी परचेज नहीं कर सकते क्योंकि ये भी प्रीडोमिनेंटली ट्राइबल एरियाज हैं। तो अब यहाँ के जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है नामग्याल, उन्होंने गवर्नमेंट को ये अर्ज किया कि Ladakh को आप एक डेफिनेट, आप एक एक प्रॉपर रोल असाइन कीजिए, आप यहाँ पे Sixth Schedule वाली पावर दीजिए, आप यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर का जो पावर्स है उसको डिज़ाइन कीजिए या डिफाइन कीजिए, बिल्कुल उसी लेवल पे ले जाइए, उसी तरह से आप लेके आइए जैसे आप नॉर्थ ईस्ट में कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए, अगर हम बात करें Sixth Schedule की डिमांड की, तो ऑलमोस्ट Ladakh में हर कोई डिमांड कर रहा है कि हमें Sixth Schedule चाहिए। देखिए, Sixth Schedule से उनकी लैंड प्रोटेक्ट हो जाएगी, जॉब्स प्रोटेक्ट हो जाएगी, टूरिज्म को वो ऑपरेट कर पाएंगे, टूरिज्म से रेवेन्यू ले पाएंगे और साथ ही साथ अपने ट्राइबल ऑटोनॉमी को भी एंजॉय कर पाएंगे, ट्राइबल कस्टम्स को भी एंजॉय कर पाएंगे। अगर आप प्रीडोमिनेंटली बात करें जो एरिया है वहाँ पे, जैसे मैंने आपको बताया 95% जो पॉपुलेशन है आपके <clears throat> Ladakh वाले एरिया में वो भी ट्राइबल पॉपुलेशन है, तो वहाँ पे Sixth Schedule का एप्लीकेशन होना काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल साबित हो सकता है। अब कारगिल डिस्ट्रिक्ट की बात करें हम, तो कारगिल तो आपने देखा है कि प्रीडोमिनेंटली एक शिया मुस्लिम का जो एरिया है, यहाँ पे भी डिमांड्स आई हैं कि हमें स्पेशल स्टेटस दिया जाए, हमें भी कुछ ऐसे स्पेशल प्रोविजंस दिए जाएं। तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो एरियाज हैं यहाँ पे अगर हम Ladakh की स्पेसिफिकली बात करें तो Ladakh एक प्रीडोमिनेंटली ट्राइबल पॉपुलेशन वाला एरिया, तो उसकी जो कंडीशन है वो सिमिलरली नॉर्थ ईस्ट की तरह है। लेकिन हमने कभी भी Sixth Schedule को नॉर्थ ईस्ट से बाहर अप्लाई करने की पावर रखी ही नहीं थी। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन यही कहता है कि 244 में अगर आप Sixth Schedule को पढ़ेंगे तो केवल और केवल वो नॉर्थ ईस्ट रीजन में ही एप्लीकेबल होगा। पर ऐसा नहीं कि वो चेंज नहीं किया जा सकता, बिल्कुल किया जा सकता है। पार्लियामेंट एक लॉ ला सकती है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ला सकती है और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू ये लिख सकती है कि Sixth Schedule जो है वो Ladakh पे भी एप्लीकेबल होगा। जैसे कि आप नॉर्थ ईस्ट की बात करें तो नॉर्थ ईस्ट में मणिपुर पे एप्लीकेबल नहीं होता, इसी तरह से आउट ऑफ नॉर्थ ईस्ट वो Ladakh पे एप्लीकेबल किया जा सकता है। तो ये सारी बातें आप देखेंगे कि Sixth Schedule की काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Sixth Schedule आ जाने से कहीं ना कहीं बेनिफिशियल तो रहेगा ही रहेगा। Sixth Schedule आ जाने से जो Ladakh की पॉपुलेशन है वो अपने आप को सेव कर पाएगी, या फिर आप कह सकते हैं जॉब्स अपनी सेव कर पाएगी, या फिर लैंड एरियाज को अपनी सेव कर पाएगी। तो अल्टीमेटली एक ऑटोनॉमी उनको मिलेगी। और सबसे ज़्यादा उनके कस्टम्स जो हैं, देखिए ट्राइबल्स में कस्टम्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, कस्टम्स को वो थॉरली इंप्लीमेंट कर पाएगी और उन जो जितने भी पार्लियामेंट के लॉज हैं वो उनके कस्टम से अलाइन होकर ही इंप्लीमेंट होंगे, जैसा कि नॉर्थ ईस्ट के रीजन में होता है। अच्छा, एक बात और थी, जैसे आपने देखा कि नॉर्थ ईस्ट में नागालैंड की हम बात करें, मणिपुर की बात करें, ग्रेटर अरुणाचल प्रदेश के तीन चार डिस्ट्रिक्ट छोड़ के बाकी जगह पे बात करें तो वहाँ पे एप्लीकेबल नहीं है आपका Sixth Schedule. तो ये भी एक फैक्ट है, ये आपको याद रखना है। अच्छा, बात आ जाती है क्या Sixth Schedule ही एक पेनेशिया है? Sixth Schedule से क्या वाकई बेनिफिट हुआ है? एक बात ये भी चर्चा भी कर लेते हैं कि Sixth Schedule की other side of the story क्या है। क्या वाकई में Ladakh को अगर Sixth Schedule दे दिया जाएगा तो Ladakh का बेनिफिट हो जाएगा, Ladakh वाकई बेनिफिशियल फील करेगा? तो देखिए, अगर हम Sixth Schedule का एनालिसिस करें लंबे समय तक तो Sixth Schedule उतना प्रभावी साबित नहीं हुआ जितना होना था। नो डाउट fifth schedule से बेटर रहा, लेकिन वैसा प्रभावी साबित नहीं हुआ जैसा होना था। ट्राइबल क्राइसिस हमेशा बनी रही है, आपने देखा इंसर्जेंसी हाई रही है, डेवलपमेंटल इश्यूज रहे हैं, तो कहीं ना कहीं Sixth Schedule के भी अपने कुछ लिमिटेशंस हैं। जैसे कि मेघालय में अगर हम Sixth Schedule की बात करें तो मेघालय में इश्यूज आ रहे थे कि ये एरियाज ऑलरेडी जो है वो मेजॉरिटी हैं ट्राइबल्स के, ठीक है, तो इनको फिर प्रोटेक्शन की जरूरत नहीं है, लैंड वगैरह इनका ऑलरेडी प्रोटेक्टेड है। अब मेघालय के पास Sixth Schedule है, लेकिन मेघालय आईएलपी की डिमांड कर रहा है लंबे समय से, तो फिर Sixth Schedule भी पूरी तरह से एक आप कह सकते हैं कि फुल फ्लेजेड पेनेशिया नहीं है इन ट्राइबल्स की पॉपुलेशन का। फुल फ्लेजेड पेनेशिया लाई करता है डेवलपमेंट में, जब तक डेवलपमेंट नहीं होगा ट्राइबल एरियाज का, जॉब्स वहाँ पे नहीं पहुँचेंगी, रिसोर्स एलोकेशन प्रॉपर नहीं होगा, फंड्स नहीं पहुँचेंगे। अब हम एक तरफ कह रहे हैं कि पंचायत के पास Sixth Schedule की फंडिंग की, फंड रेस करने की, टैक्सेस रेस करने की पावर है, लेकिन दूसरी तरफ एक और प्रॉब्लम आती है कि जितनी भी ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स हैं वो कैश ट्रैप्ड है, उन पे पैसा ही नहीं है। वो एक तरफ उनके पास पावर्स पूरी हैं कि आप ये सब कर सकते हो, लेकिन इंप्लीमेंट करने के लिए उनके पास रिसोर्सेज या फाइनेंसेस नहीं है। तो Sixth Schedule के भी ये ड्रॉबैक्स हैं कि जब तक Sixth Schedule को आप सुदृढ़ नहीं करेंगे, आप उसमें फाइनेंसेस प्रोवाइड नहीं करेंगे, आप और ज़्यादा स्ट्रिंजेंट जो है वहाँ पे लॉज नहीं लेके आएंगे या फिर पंचायत को प्रॉपर पावर जो डिवॉल्व करके नहीं देंगे, तब भी ये बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं होना। तो सिर्फ Ladakh को Sixth Schedule में ले आने से Ladakh की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो जाएगी, उसका प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन और फंड्स जो हैं वो पहुँचना काफ़ी नेसेसरी है। लेकिन ऑन द अदर साइड हम देखें Sixth Schedule का एक ड्रॉबैक रहा है कि अगर हम एसिमिलेशन करते हैं, हम इंटीग्रेशन नहीं करके एसिमिलेशन करते तो शायद स्थिति बेहतर होती, शायद डेवलपमेंट हो जाता है। एक ये बात मानी जा रही है क्योंकि कहीं ना कहीं Sixth Schedule की वजह से कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस आर्टिकल 14, 16, 21 ये अंडरमाइन हो जाते हैं। जैसे कि हम बात करें जो ट्राइबल पंचायत्स हैं वो प्रिजर्वेशन की बात करती हैं, मतलब वो नॉन अब जो मेजॉरिटी है, अगर हम इन एरियाज की माइनॉरिटी की बात करें तो उनका कोई से नहीं है। अब जैसे मेघालय में 95% ट्राइब्स हैं, लेकिन 5% आपकी लोकल पॉपुलेशन है, उनको कोई बेनिफिट नहीं मिलता, वो हर तरह के बेनिफिट से बाहर हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट के बेनिफिट से बाहर हैं, रिजर्वेशन के बेनिफिट से बाहर हैं, तो फिर कहीं ना कहीं उनके लिए एक क्राइसिस रहती है। और साथ ही साथ ये जो इनर लाइन परमिट की बार बार डिमांड आती रहती है, ये डेवलपमेंट को लेके काफ़ी क्राइसिस क्रिएट करता है। इससे टूरिज्म इम्पैक्ट होता है, डेवलपमेंट इम्पैक्ट होता है। तो नो डाउट देखिए दोनों तरफ की बातें हमें, लेकिन फ़ायदा हमें फाइनली यही सोचना है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट कैसे होगा कि ये जो ट्राइबल्स हैं इनकी ऑटोनॉमी भी बची रहे, ये भी इनके पास में रहे और साथ साथ डेवलपमेंट जो है वो भी वहाँ पे पहुँचता रहे। तो सिमिलरली Ladakh में भी यही हो कि Ladakh में ऑटोनॉमी भी रहे, ट्राइबल्स के पास रिसोर्सेज भी रहे, ट्राइबल उनको ओन भी करे, पंचायत उनको मैनेज भी कर पाएँ, लेकिन जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं, मनी रेस करने की, फंड्स रेस करने की अपॉर्चुनिटीज़ है, अर्निंग की अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो भी ख़त्म ना हो। आप मुझे बताइए आप क्या सोचते हैं, क्या Ladakh को Sixth Schedule मिलने से कोई बेनिफिट होगा या नहीं होगा? मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.